है गाइस वेलकम बैक ऑन गैट कॉवर्मेंट जॉब यूटूब चैनल दिस प्रभाद कुमार एंड वेलकम ऑन दिस चैनल तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CPU के बारे में CPU क्या होता है इसका फुल फॉम होता है Central Processing Unit इसे कंप्यूटर का तिमान की मस्तिस्क भी कहा जाता है क्योंके कंप्यूटर का मुक्र भाग होता है मेन भाग हो उसके नदर प्रोसेशर होता है और प्रोसेशर भी कही तरह के ओती है ज toggle i3 Empire i7 या आई 9 तो इसके बारे मेंते हैं बात करेंगी लेकिभ़ण CPU के पर प्रोसेसर होता है और रीगा होती है यह दो चीज नंगर के लिस किसकर होते हैं CPU का क्या होता है जो भी information कॉम्पटर के अंदर जाती है उसको प्रोसेस ना इसका काम हो फिर जब आउटपिट आता है तो प्रोसेस करने के बाद फिर वो हमें output देता है basically आपने computer के बाज़े में रखा हुआ एक चौकोर बकसा देखा होगा जो एक tower की जैसे थोड़ा सा लंबा रहता है उसे ही उसका CPU कहा जाता है इसके पीछे बहुत सारी cables के लिए unit बनी रहती है जिन से keyboard, monitor, mouse, printer आदी जुड़े होते हैं मतलब input और output devices इससे जुड़ी होती है इंपट devices से हम इसके अंदर input भेजते हैं और वो उसे process करने के बाद जब हम उसका output मांगते हैं तो output devices के जरिये output हमारे पास तक पहुँच जाता है तो ये है basic CPU और इसका काम तो मैंसे दूस्तों देगे जनकारी आपके काम आई होगी इस तरह के जनकारी उख चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें सोसल मीडिया पे शेयर करें और कमेंट करें आपका बहुत बहुत धन्यवात इस वीडियो का आपने आखरी तक देखा